दुनिया में इसी गिंदे चुने दुने स्मार्टफोन क्यालाते हैं। जिन्में एक नो्किया की बी स्मार्टफोन जल्द ही सामिल हो सकते हैं। क्योंकि दूस्तों ये जो स्मार्टफोन ही, बैक्सेन में 9 lens camera, यानि कि दुनिया की पहली 9 lens camera, एक never expected futuristic स्मार्टफोन आप कै सकती हो, इसकी जो main highlight feature, बैक्सेन में 248 MP की main DSLR camera quality वाले स्मार्टफोन होने वाला है, साथ ही triple LED flash के साथ, इस smartphone market में आएगा तो धामाल माचने वाला है क्योंकि अब तक जो भी smartphone में है dual या single flash देखने के लिए मिला है पर इस smartphone में triple LED flash हमको मिल रहा है सबसे अनो की चीज इस smartphone के display आप कहिए सकती हो यह floating display जैसा smartphone काम करेगा और under display fingerprint scanner के साथ under display camera होने वाले है जिसकी selfish नियापर से आपके बेहोश उड़ा देगी यानि कि मैं कहे रहा हूँ 60 megapixel की selfish नियापर इस smartphone में मिल रहा है जो घिने चुने smartphone में ऐसे camera quality मिलने वाला है दोस्तो अविलेबिलिटी के अगर बात करें तो दो वेडिन के साथ इस smartphone आ सकता है एक होगा 8G भी रहा है और एक होगा 10G भी रहा है दोनों में भी 1TB तक internet storage expect किया जा सकता है जो तो सबसे अनों की चीज़ मेरे को अब तक स्मार्टफोन में battery performance लगा है क्योंकि Nokia बैटरी ज़्यादा तर कम ही देता है पर इस smartphone में 7000 mAh की battery performance expect कर सकते है और इसको charge करने के लिए 70 old की ultra fast charging की support दिया जा रहा है क्योंकि 7000 mAh battery performance के लिए ये fast charging की support चाहिए चाहिए वरना battery performance यानि की battery charge ठीक से नहीं हो पाएगा दोस्तों फाइनली इस smartphone कैसे दिख रहा है आप देख चुके होंगे अगर आपकी कोई सवाल सुजाओ है इस concept के बारे में कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताए सस्क्राइब निक तो सस्क्राइब कर दीजिए